कि प्लान कर रहे थे कि बच्चा होगा किसी फैमिली में और उसके बाद उसी हिसाब से इंवेस्मेंट वगरा है उसके बढ़ाई लिखाई का खर्चा प्लान किया और हो गया ट्विन्स किसी किसी के लो ट्रिपलेट्स भी हो जाते हैं भाई साब खर्चा दो गुना और तीन प्लान करोगे और दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं फाइब नंबर्स का यह जो फाइब नंबर्स होंगे वो आपके इंवेस्मेंट को ग्रेट इंवेस्मेंट बनाएंगे और फ्यूचर आपका बहुत ही ब्राइट हो सकता है टेंसन फ्री हो सकता है और आप एक financial freedom को इंजवाय कर सकते हैं फाइब नंबर्स क्या-क्या है इनको मैं detail में आपको समझाता हूँ पहला नंबर है inflation इसको आपको ध्यान देना होगा सेकंड नंबर है rate of return आपका कि आप उससे अपने investment से कितना rate of return जमरेट कर सकते हैं थर्ड नंबर है आपका life expectations उसके हिसाब से planning करना चाहिए फिप्ट नंबर है थोड़ा dangerous and in fact ये सबकी life में हो सकता है क्योंकि कई बार आपकी life में कुछ unexpected scenario हो जाती है जिसका मैं example अभी देने वाला हूँ तो ये पाचो नंबर अगर आप plan में include करेंगे in fact इसके बिना तो real plan बन ही नहीं सकता so मेरा नाम धननजय है मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ complete financial planning मेरे बारे में description नीचे आपको मिल जाएगा कि मैं क्या हूँ और किस पे वीडियो बनाता हूँ ये भी आप detail देख सकते हैं finance ज्यादा तर corporate strategy corporate strategy and normal general thing जो happenings हो रही है उस पे वीडियो बनाता हूँ so अगर पसंद आया तो subscribe कर लीजेगा इस चैनल को और वीडियो को भी like करिएगा चलिए आगे बढ़ते हैं और एक example से start करता हूँ माल लीजे आपने या आपके किसी दोस्त ने या जानने वाले ने एक planning की और ओ planning बिलकुल investment रखा कि उनकी wife pregnant है या खुद lady pregnant है और उनने planning की अपने बच्चे की उसके education की उसके आगे की जो upbringing की और अपनी insurance उसी तरह से लिया अपनी investment उसी तरह से लिया because बच्चे को school भेज 1000 पर मन्त है एक normal school में तो उस हिसाब से planning किया गया अब मालीजे उस बच्चे के को doctor ने उस parent को doctor ने एक great news दे दी कि आपको twins होने वाला है पूरी की पूरी planning उनकी धरी रह गई अब उनको double planning करनी है तो double planning investment का करने के लिए एका एक तो कुछ नहीं होता अब आपकी जितनी भ सब कुछ सई चल रहा है मैं आपको example बताता हूँ एक बार जो मैंने अपना organization start किया था तो I was struggling with money बड़ी मुश्किल से monthly हम लोग खर्ची चला पाते थे तो एका एक पता चला कि बहुत तेज voltage आया और हमारा जो generator है इनो जो silent generator होता हो बस्ट कर गया हमारा transformer बस्ट कर गया औ और दो लाग का खर्चा आगया और light के बिन आपको पता एक भी दिन आप आगे ने बढ़ सकते हो तो दो लाग का खर्चा आज के दस साल पहले हो भी तब जब survival बड़ा मुश्किल था कुल मिला के बहुत हमारे लिए मुश्किल हुआ but anyhow we managed तो ये जो आपके पास unexpected चीज़ गूगल किया होगा कि इंडिया का inflation क्या assume किया जाया है तो सब ने roughly 6% का आपको एक idea दिया बड़ आपको जानके बड़ी हैरानी होगी surprise होगा कि most of the places जहां मैं रह रहा हूँ हाँ प्रदेश में schools को 10% fees बढ़ाने की इजाज़त होती है 10% से जादा ओओ fees अपनी नहीं बढ तो तुन नहीं रहा यार 1% कम 9.9 कभी 9.5% मैं हर साल fees बढ़ा देता हूँ तो बच्चों की fees में inflation तो 10% हो गया कहीं कहीं सायद और जादा होगा जैसे state में ऐसा कोई objection नहीं होगा तो बच्चों की fees में 10% का inflation तो यहीं दिख गया अब आप जड़ा imagine करिए उनके bottle पे उनक जो tiffin पे उस पे कितना percent inflation है फिर से लिए आजाते है higher education में आपने देखा होगा IIT की fees पिछले कुछ सालों में बढ़ी है पहले बहुत कम था उसके बाद एक बढ़ा दिया गया IEM की fees 2023-25 में 31.5 50 lakhs रूपी के आसपास है 31.5 lakh 15 साल पहले यह करीब करीब 5 lakh या उससे भी कम होता था तो यहाँ पे inflation 12 से 13 percent पहुंच गया तो आप जब 6 percent plan करते हैं तो normal routine में अपनी consumer price index को देखें तो वहाँ पे आप 6 percent मान सकते हो 6 percent का जमसन कर सकते हो बट overall you have to deal with the true inflation जो different sector में different होता है medicine में इस time में आपको जरूरी जाच कराने जाएए वहाँ पे inflation आपको दिखेगा कुछ ज्यादा ही testing में inflation आपको ज्यादा दिखेगा कोई भी test हो रहा है आपकी body का तो body check up में वहाँ पे inflation आपको दिखेगा तो कुछ चीजों में inflation आपको आप national inflation के normal inflation से आप relate नहीं कर सकते तो आपको inflation plan करके अपनी सारी जो growth है उसको देखना होगा एक example ले लेता हूँ आपकी अभी lifestyle पचास हजार रूपे में चल रही है suppose करीए आपकी age 40 है और आप पचास जार में आपके खर्चे निकल जाते हैं पूरे दिन के आपको पता है 6% inflation rate अगर आप plan करके अपनी saving को अपने investment को plan करें कि retirement के बाद आपको क्या मिलना चाहिए per month so that you can be comfortable तो आपको जानके हरानी होगी 6% inflation को assume करें तो उस time आपका जो earning होना चाहिए या आपको जो आपके पास पैसे होने चाहिए same lifestyle जीने के लिए 1.6 lakh परवंथ होना चाहिए यानि आज का 50,000 रुपया 20 साल के बाद 1.6 lakh के बराबर होगा तो यह होता inflation सिंपली से जो लोग ने पहली बार देख रहे हो इस टाइप के वीडियो में करें बता दू 100 रुपय की चीज जो आज मिल रही आपको अगले साल 100 रुपय में नहीं मिलेगी अगले साल ओ 105 ए 110 रुपय मिलेगी तो जो जितना एक्स्ट्रा है ना तो आपका अभी 50,000 6% inflation के 6% inflation के rate से 1.6 lakh के बराबर होगा 20 साल बाद अगर आप inflation को 2% कम कर लो 4% तो 1.1 lakh होगा यानि 2% से difference कितना आगे आप देख सकते हो तो right inflation plan करना भी आपके लिए imagine करना या calculation करना उसके basis पे आपके लिए बहुत important होता है तो पहला point जो inflation था इसको आप calculate करिये roughly overall 6-7% आप मानके चलिए तो बढ़िया होगा, better होगा ज़्यादा मानके चलो, ज़्यादा पैसा अचाए अगध बुराई तो है नहीं तो 8% मान लोग बहुत ज़्यादा सुखी रहोगे आप उसके बाद अगले point पे आ जाते है rate of return अब यार rate of return क्या होना चाहिए मैं जानता हूँ कई-कई लोग पूरी live bank में बैसा जमा करते हैं FD में जमा करते हैं, कुछ लोग you know post office में जाते हैं क्यार वहाँ 1% ज़्यादा मिलता है 6%, 7%, 6-7% के आसपास bankों में interest मिलता है आज कल थोड़ा interest बढ़ा हुआ, फिर down हो जाएगा तो यह cycle चलता रहता है so roughly from 4% to 8% के बीच में कही न कहीं आप bank में interest लेते हो but you know, उस पे 30% आपका tax भी जाता है अगर आप tax lab में आ रहे हो तो 30% तो माल लो, अगर आप 7% interest ले रहे हो तो उसका 30% यानि 2.1% तो माइनस कर दो, you'll be getting 4.9% तो 4.9% आपका interest मिल रहा है और 6% से जादा का inflation है so basically आपका पैसा या तो वही है या थोड़ा सा उसमें kill कम हो गया उसने अपनी value लूस कर दी तो आपको rate of interest अपने investment पे calculate करना plan करना is really very very important so what I believe that you know you must park your money in different different asset class उसमें कुछ gold भी हो और याद रखना gold jewelry के shop से लेके आओगे कहने तो उसमें making charges लगने है making charges आजकल 20-30% लग रहे है so वो आप digital gold हो ज़्यादा सही है बढ़ ध्यान दो कहीं-कहीं GST बगरे का चक्कर हो जाता है तो सब calculation करो जो आजकल sovereign bond आ रहा है उस bond को ले लो आप तो यह आपकी च्वाईस है बढ़ हाँ gold एक asset class अच्छा है जो आपको roughly उपर ही होगा बढ़ता ही रहेगा 6-8% का return दे सकता है आराम से देता आ रहा है उसके बाद कुछ आप nifty में जरूर लगाओ directly या indirectly बाद में इसको कम करते रह सकते हो जैसे ऐसे age आपकी बढ़ेगी लेकिन सुरू में आप nifty में percent ज़्यादा पार्क करो तो कि वहाँ पे roughly 13% का आपको और conservative side में 11-12% का आपको rate of return मिलेगा mutual fund में भी depending on 8% to 20-29% तक का भी return कुछ-कुछ fund कभी-कभी दे देते हैं बट long run में 12-13% का 12-13% का rate of return आप mutual fund से भी expect कर सकते हैं उसके बाद आ जाते हैं हम लोग कि बाकी जो remaining पैसा है कुछ FD में भी डालो because safest है और बड़ा liquid होता है कुछ चीजे जो liquid नहीं होती यार मैं personally बड़ा भुक्त होगी हूँ क्योंकि कई-कई बार आप बहुत सारा पैसा अपना real estate में डाल देते हो और वो कत्ते ही liquid नहीं है कोई कितना भी बोल दे क्योंकि जब भी आपको पैसे चाहिए वो कभी भी आपको पैसे लाके नहीं देगा but it will never give you money कभी नहीं देगा वो हमेशा वो परिशान कर देगा आपको और आप हमेशा discounted rate में बेचोगे most of the time so वो एक liquid asset आपका नहीं है अगर आपके पास various asset class हैं तो डाल सकते हैं but I would not very you know suggest very much उसके बाद आजाते हैं life expectancy 69 years लगभग इंडिया का life माना जाता है तो आप अपनी planning 69 years से करोगे नहीं यार 80-90 साल तो मान के चलो क्योंकि अगर आप अच्छी lifestyle जी रहे हो अच्छा precaution ले रहे हो health पर ध्यान दे रहे हो medical facilities आपके पास अच्छी है तो अपनी life को 85 years का assume कर सकते हो जितना ज़्यादा आप assume करके चलोगे उतना बढ़िया होगा because अगर मान लो आपने 70 years अपनी life को assume किया और उसके हिसाब से अपने insurances वगरे प्लान किया और अपनी expenditures प्लान किया pension प्लान किया post retirement अपने planning की और पता चला आप 80 साल जी गए तो आपके लिए बहुत मुस्किल होने वाला है तो मेरा मानना है कि आप अपनी life को assume करके चलिए कि आप 8090 साल जीएंगे इसके बाद आजाते है growth in income growth in income यार क्या हो सकता है आपका देखो काफी है तक तो government नौकरी वालों को पता होता है यार कुछ भी कर लें कुछ भी पहाड तोड़ लें हमारी growth ऐसी होनी है ये peace skill government का ऐसी ही लगना है लेकिन private sector में कई-के बार आपको बहुत अच्छी growth मिल जाती है कई बार आपको steady growth मिलती है slow growth मिलती है तो actual में पढ़ा करने के लिए आप पिछले 5-7 सालों का देख लोग आपने कैसे growth किया उसी के rate से अपनी growth प्लान कर सकते है growth in income और जिस तरह से आपका growth in income हो उसी तरह से आपकी lifestyle better होती जाती है तो जो retirement, post retirement के बाद आप plan करते हो ना तो वो growth जैसे अभी हमने हमारा खर्चा 50 जार में चल रहा है हो सकता हमारी lifestyle अच्छी हो जाए तो पहले हम movie देखते हैं आगे वाले seat पे बैठके जब पैसा ज़्यादा आने लगता है तो बीच वाले seat पे आ जाते हैं और पैसा आ गया था तो पीछे हम recliner पे बैठके movie देखते हैं तो यही हल life style में होता है तो पहले आप sleeper class में चलते थे फिर AC 3rd में चलने लगे फिर AC 2 में आ गया बहुत पैसा हो गया तो आप आगय executive class में या flight से ही चलने लगे तो इस तरह से आपकी life style में जो बदलावाता है वो उसको धायन में रखके अपने investment strategy को बनाना बहुत ज़रूरी है नहीं तो बाद में आपने जो अभी के हिसाब से plan किया हो गड़बड हो जाएगा तो अपने investment strategy को retirement planning को बीच-बीच में evaluate करते रहें उसमें top-up करते रहें यानि कुछ और add-on करें उसके बाद आ जाते हैं और unexpected situations यार जो unexpected situations है ना किसी एक साथ हो सकते हैं एक example दिया कि plan कर रहे थे कि बच्चा होगा किसी family में और उसके बाद उसी हिसाब से investment वगएर है उसके बढ़ाई लिखाई का खर्चा प्लान किया और हो गया twins किसी किसी के लिख ट्रिपलेट्स भी हो जाते हैं भाई साथ खर्चा दो गुना और तीन गुना मढ़ गया तो अब क्या करोगे तो unexpected हो गया कुछ एका एक पता चला कि इनों flood आ गया कहीं पे या कहीं पे घर का एक हिस्सा गिर गया अब आपको एका एक खर्च बनवाना है को कि आप रोख तो सकते नहीं हो पता चला गाड़ी का unfortunately भगवान ना करें कुछ तूट-फूट हो गया तो अब ऐसा तो है नहीं पैदल चलोगे और ओफिस जाओगे किस तरह सकाम चलाओगे लेकर उसे बनवाओगे तो तो कुछ-कुछ unexpected खर्चे आ जाते हैं जिसे हम emergency fund की तरह से एक हमें पार करना चाहिए ये strategy में जरूर include करें कि इतना पैसा हमारे लिए emergency fund होगा और वो एकदम highly liquid होना चाहिए liquid का मलब एक दिन में आ जाए दो दिन में आ जाए तीन दिन में आ जाए या week में आपको at least मिल जाए medical emergency आ गई हलाकि उसके लिए मैं recommend करता हूँ कि insurance जरूर लेके चलो तो ये सारी 5 point कौन-कौन थे inflation, rate of return, life expectancy growth in income और unexpected situations तो ये 5 point आपको देखेंगे तो उसके बाद आपकी life काफी असान हो जाएगी, चलो हम conclude कर देते हैं इसको conclusion ये होगा कि आप अगर planning को एक-एक साल 6 महिने में review करिए, अपने strategy को review करिए और उसके लिए time निकालिए, track करिए जो मैंने अपने बहुत सरे videos मनाया track करिए, review करिए और अपने assets को relocate भी आप भीज-भीज में कर सकते हैं, जैसे age बढ़ती जाए तो आपने equity से पैसे निकाल निकाल के safer side में लगाने लगे आप अभी आपका age कम है तो ज़्यादा equity में डाल दिया, बाद में हम आप ज़्यादा review इसलिए करना होगा, क्योंकि आपकी life style आगे बढ़ती जाएगी, अभी आप AC वाले office में है, प्रह रहे रहें, दस सल पहले साइद नहीं रहते थे, अभी साइद अपने घर में AC लगवा लिए दस सल पहले fan में रहते थे, पांच सल पहले cooler में रहते थे, so these things